दो तीन बातें हैं विनीता जी, क्योंकि फ़र्स्ट फ़ेज़ में जो चुनाव होने जा रहे हैं वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हैं, तो सारा सबका फोकस यही है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। लिस्ट भी पहले ही है, सूची जो आई थी उम्मीदवारों की ये भी यही आई थी। और उसके बाद ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बीजेपी हमेशा मेजर विनर रही। बीजेपी को पिछले दो तीन चुनाव यदि आप देखें तो मैसिव मैंडेट मिला है, लोकसभा का हो या विधानसभा का हो, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट को वो कहीं ना कहीं अपने प्रभुत्व के नीचे हिंदुइज्म के तड़के देकर उन्होंने अपने साथ गोलबंद कर दिया था। और जाट पिछली बार जब दंगे हो गए, खासकर इसी क्षेत्र में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उस दंगों का फायदा हुआ। एक जाट और मुसलमान ये कभी अपने आप को अलग नहीं मानते थे, क्योंकि मुसलमानों में भी जाट पाए जाते हैं, तो ये कम्युनिटी बड़ा साथ में मिलकर काम करती थी।
हम्म।
लेकिन पहली बार पिछले दंगों ने इन्हें अलग किया और इसका फायदा भरपूर मिला बीजेपी को। फिर वो 2019 के चुनाव में भी, लोकसभा चुनाव में भी, भी खोल के भूना बीजेपी ने, और जो नतीजे हैं अपने सबके सामने। लेकिन इस बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश में खासकर किसान आंदोलन के बाद तीन किसान कानून आ गए, उसके पीछे किसान आंदोलन, किसान आंदोलन की अगुवाई जिन्होंने की वो पश्चिम उत्तर प्रदेश से आते हैं टिकैत साहब। टिकैत साहब के जो दो आंसू है, उस आंसू ने एक सैलाब ला दिया। और किसान आंदोलन के प्रति केंद्र सरकार का कड़ा रुख और राज्य सरकार का किसानों के प्रति जो निष्ठुर और क्रूर व्यवहार रहा है, जैसा रास्ते पे वो एंगल खड़े कर देना, ऐसे पोस्टर्स और वो ऐसे कार्टून छपते थे कि टिकैत को घसीटते हुए योगी जी लेके जा रहे हैं, ये तमाम बातें कहीं ना कहीं जाट के मन में घर कर गई। और ये तीन कानून के बाद जो लोगों की शहादत होने लगी और उसके बाद जब लोग नेताओं का बहिष्कार होने लगा और फिर वो जो जीप कांड हुआ लखीमपुर खीरी का, जहां किसान मारे गए और एक नेता जो गैंगस्टर है टेनी महाराज, इनके बेटे द्वारा लोगों को कुचलना, बाद में एसटीएफ की रिपोर्ट में यह कहना कि एक षड्यंत्र था, और उसके बाद जो लोगों की नाराजगी है, लोग लगातार इस्तीफा मांग रहे हैं टेनी महाराज का, लेकिन वो गृह मंत्रालय में राज्य मंत्री बने हुए हैं। ये भी भारतीय जनता पार्टी जब नैतिकता की बात करती है और गुंडाइज्म की बात करती है तो किस मुंह से करती है ये भी समझ में नहीं आती। तो कहीं ना कहीं जाट मतदाता, किसान का जो ये आंदोलन है, ये कानून वापस लेने के बाद भी ये जो अपेक्षा थी भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व को, उस पर खरा नहीं उतरा। वो कहीं ना कहीं वो नाराजगी बरकरार है। और उस नाराजगी को भूनने के लिए जब अखिलेश और जयंत चौधरी ने जोड़ी बनाई और फिर आरएलडी के इसमें फिर जान आ गई, <coughs> जो पार्टी बिल्कुल खत्म सी हो गई थी उस पार्टी को फिर से जान आ गई। और इसके बाद ये बात अब समाजवादी पार्टी <coughs> का जो गठबंधन है ये करीब करीब ये मान के चल रहा है कि जाट उसके साथ है।
भारतीय जनता पार्टी को ये बहुत पता है कि वहां मुस्लिम मतदाता, यादव मतदाता जो पिछड़े हैं वो सारे के सारे समाजवादी पार्टी के साथ है, क्योंकि <coughs> बीजेपी से उनका मोह भंग हो गया। एक जाट जो करीब करीब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, भले ही उत्तर पूरे उत्तर प्रदेश में दो प्रतिशत हो सक, हो सकता है, लेकिन पश्चिम उत्तर प्रदेश के कुछ ऐसे जिले हैं जहां अठारह अठारह बीस बीस प्रतिशत तक का उनका प्रतिशत है और ये वहां डिसाइडिंग फैक्टर है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी किसी भी हालत में ये वोट बैंक अपने पास से जाने नहीं देना चाहती, लेकिन कर करके करेंगे क्या? किसान कानून वापस लेने वाली बड़ी बात कह दी। मलिक साहब जो गवर्नर है, शायद ही किसी आदमी ने <coughs> इतने गंभीर आरोप प्रधानमंत्री पे लगाए होंगे कि जिन्होंने ये कहा कि प्रधानमंत्री को जब मैंने कहा कि 700 लोग शहीद हुए हैं किसान आंदोलन में, तो उन्होंने कहा मेरे लिए थोड़ी मरे हैं, मुझे उससे क्या। ये बात <coughs> मलिक साहब कहे और उसके बाद गवर्नर पद पे बरकरार रहे। ये मजबूरी दिखाती है बीजेपी की कि वो किसी भी हालत में किसी भी जाट नेता को, क्योंकि मलिक साहब भी एक जाट नेतृत्व तो है, नेता तो है, जाटों में उनकी एक, एक अच्छी खासी पहचान है, वो वहां पे भी वो नतमस्तक होते दिखाई दे रहे हैं, सब कुछ चाहते हुए।
हम्म।
मलिक साहब ने पिछले तीन महीने से फ्रंट खोल के रखा है, लेकिन उसके ऊपर चुप्पी साधी हुई है और उनके गवर्नर पद के ऊपर जरा भी आंच आने नहीं दे रही है। इसके मायने ये है कि इनको सख्त जरूरत है। उसके बाद 26 तारीख को जो दो सौ तिरपन लोगों को बुलाया गया जाट नेताओं को और प्रचारित किया गया कि दो सौ तिरपन जाट नेता। अब विनीता जी आप भी पढ़िए, <clears throat> Abhilash जी बैठे मुंबई में, जब आप देखते हैं कि दो सौ तिरपन जाट नेता यदि अमित शाह को मिलने आते हैं तो लोगों का एक परसेप्शन बदलना शुरू हो जाता है कि ये जाट नेता जो है ये बड़े लोग हैं और ये मतलब इन्होंने अल्टीमेटली बीजेपी ने बीजेपी ने क्रैक कर दिया।
हम्म। मैसेज जाना शुरू हो।
लेकिन जब किसी ने ये नहीं पूछा कि ये जाट नेता है कौन, यदि दो सौ तिरपन जाट नेता आपके पास है तो आपको जयंत चौधरी की जरूरत नहीं। जब आप ये कहते हो कि जयंत चौधरी हमारे अपने हैं और ये गलत घर गए हैं, उन्होंने घर का चुनाव जो है गलत चुनाव कर लिया, इसका मतलब आपका सॉफ्ट कॉर्नर अभी भी आप आक्रामक रूप से जयंत चौधरी के खिलाफ नहीं बोल रहे, क्योंकि आपको अभी भी लगता है कि उनके खिलाफ बोलने से कहीं ना कहीं जाट मतदाता नाराज हो जाएगा। वो जो लोग आए थे उनमें यदि आप देखोगे तो आप, आपको हंसी आएगी कि एक उस जाट सम्मेलन जो स्मॉल छोटा छोटा सम्मेलन दो सौ तिरपन नेताओं का सम्मेलन एक जाट नेता के घर पे, मतलब परवेश वर्मा कितने बड़े जाट नेता है आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं। अब उनके घर में जब ये सम्मेलन हुआ, मिनी जाट सम्मेलन, उस सम्मेलन की अध्यक्षता उन्होंने जय जयवीर सिंह मलिक से करवाई।
हम्म।
बाकायदा जो अपने अमित शाह जी है उन्होंने उठ के चेयर उनको दे दी, बोले आप अध्यक्षता करिए इस सम्मेलन। अब वो इतने बड़े नेता है कि वो अपने पत्नी को जिला परिषद जिला पंचायत का मेंबर नहीं जितवा ला पाए।
जाट बहुल क्षेत्र में ये इतने बड़े जाट नेता है, उसमें एक ग्रेटर नोएडा के लायंस वो जायंट्स क्लब के अध्यक्ष है, क्योंकि आपको एक परसेप्शन बनाना है।
हम्म।
आपने उन लोगों को बताया कि दो सौ, छह सौ पचास साल का हम, हमारा साथ है। 650 साल पहले संघ भी नहीं था, संघ प्रजातंत्र भी नहीं था, 650 साल पहले बीजेपी भी नहीं थी और जनसंघ भी नहीं था। और जो 650 साल पहले जो मुगलों से लोग लड़े हैं उसमें जाट और किसान तो लड़े होंगे, मुझे कोई गुजराती लड़ने का कोई अभी तक मुगलों से कोई इतिहास दिखाई नहीं देता। ये बात अलग है कि छत्रपति शिवाजी ने महाराष्ट्र और पूना से जाके सूरत में छापे मार के पैसा वसूला है मुगलों से। तो गुजरात में भी मराठों को जाके लड़ना पड़ा, लेकिन गुजराती नहीं लड़ रहे थे। तो ये क्यों कह रहे थे कि हम साथ में लड़ रहे? वो ये कहना चाहते थे कि हम मतलब हिंदू, हम सबने मुगलों से लड़ा है, हमारा साथ तब से है और अभी भी साथ चाहिए। मतलब अमित शाह चुनाव लड़ने की बात नहीं कर रहे, मुसलमानों के साथ युद्ध करने की बात कर रहे हैं। तो उनके लिए ये चुनाव नहीं है, ये मुसलमानों के साथ का युद्ध है। तो आपको जब इस लेवल पे उतरना आना चाहता है तो आपको डिस्परेशन दिखता है, और राजनीति में जब डिस्परेट होते हैं नेता तो आप समझ जाइए उनके पैरों के नीचे की धरती खिसक गई है। इसलिए एन केन प्रकरण घर घर जाके हर जाट नेता को यह बताना कि आपके सिवा हम नहीं और हमारे सिवा आप नहीं। जाटों की मांग हास्यास्पद लगता है, मांगे वही है, आश्वासन देने वाले नेता वही है, लेकिन मांग मांगने वाले तो थकते नहीं, लेकिन आश्वासन देने वाले इतने बेशरम हैं कि लगातार नए नए लॉलीपॉप थपते देते। चरण सिंह जी को भारत रत्न चाहिए। भाई चौधरी चरण सिंह का मुझे लगता है कद भारतीय राजनीति में जो हमारे बंगाली दादा थे प्रणब मुखर्जी, इनसे तो बड़ा ही था। बंगाल के चुनाव के लिए आप दादा को भारत रत्न दे सकते हो, लेकिन सिर्फ वोट मांगने के समय आप जाटों को अपना समझते हो और भारत रत्न देने की बात आती है तो फिर चौधरी चरण सिंह को भूल जाते हैं।
जी।
जाटों के रिजर्वेशन का इश्यू कब का है? 2017 के मैनिफेस्टो में घोषणा पत्र में बीजेपी ने कहा था कि हम 45 दिन के अंदर गन्ना बकाया करेंगे। कौन सा 45 दिन भाई, आज 5 साल पूरे हो गए, 45 दिन खत्म ही नहीं हुए इनके। आवारा पशुओं की समस्या भयावह है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये तमाम जो चीजें हैं, नौकरी, बेरोजगारी, महंगाई, रोड, इंफ्रास्ट्रक्चर, आप यदि हर जिले का प्रोफाइल करेंगे तो आपको पता पड़ेगा किसी जिले में हॉस्पिटल की जरूरत है, वो हॉस्पिटल की मांग पिछले 10 साल से अड़े हुए हैं, अस्पताल बना दो। किसी जगह एक इंटर कॉलेज बना दो करके मांग है जिले की जगह पे।
ये जब इनकी मांगे देखते हैं तो आदमी को बुरा लगता है। और फिर पिछली बार भी ऐसी जाटों के साथ एक ऑडियो ऑडियो लीक हो गया था अमित शाह जी का, तब भी वो गुहार लगा रहे थे कि आप हमारे हैं और जाटों को रिजर्वेशन भी देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। पांच साल बाद फिर जाट बोलते कि हमारा रिजर्वेशन बिल्कुल देंगे, एक बार वोट दे दो। और अब जाट भी ठगा सा महसूस करता है। इसलिए ये कोई भी कॉम्बिनेशन बनाए, इस बार कोई कॉम्बिनेशन चलने वाला नहीं उत्तर प्रदेश में। इस बार उत्तर प्रदेश में लड़ाई उत्तर प्रदेश की जनता की शासन से मुक्ति पाने के लिए है। ये चुनाव जनता लड़ रही है। ये वही अखिलेश जी थे और वही जैन जी थे, क्यों नहीं भीड़ इकट्ठा हो रही थी? अब लोग रास्ते पे है बदलाव के लिए, और बदलाव के लिए एक नायक चाहिए होता है, और वो नायक यदि अखिलेश बनता है तो लोगों को उससे परहेज नहीं,
हम्म।
क्योंकि अखिलेश के साथ जितना यादवों का मिसरूल का बैगेज है वो उनके पिताजी के नाम कटा हुआ पन्ना है। लेकिन अखिलेश ने आखिरी दो साल में जो काम किया है वो वाकई विकास के काम थे, जिसके लिए अखिलेश को विश्वास था कि वो सत्ता में वापस आएंगे। लेकिन फिर डबल इंजन के सरकार ने, रणनीति ने डबल मार दे दी। अब इस बार डबल इनकम्बेंसी है, एंटी इनकम्बेंसी डबल है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार की। इसलिए आप एम वाई कहो कि आप इसको जे जे एम कहो कि जे वाई कहो, ये सारे इक्वेशन कागज पे बैठेंगे। नहीं तो केशव मौर्य जैसा उप मुख्यमंत्री लेवल का मिनिस्टर और उनका वाकई व्यक्तिगत व्यवहार बहुत ही शालीन है। उत्तर प्रदेश के शालीन नेताओं में मैं पहले दो तीन नेताओं में उनको गिनाता हूं। कोई भी पार्टी का आदमी हो, कोई भी छोटा हो पत्रकार, बड़ा पत्रकार हो, हंस के बात करेंगे, बिल्कुल सबमिट सबमिशन के साथ बात करते हैं। यदि ऐसे व्यवहार कुशल इंसान को यदि उसके चुनाव क्षेत्र से भगाया जाता है तो आप जनता की पीड़ा समझिए। इसलिए ये जाट
हाँ, लेकिन उसके बाद भी भाव वो खुलकर नहीं बोलते हैं ना केशव प्रसाद मौर्य, मतलब स्वामी।
नहीं बोलेंगे, न, नहीं बोलेंगे, कैसे बोलेंगे? बोलना हो तो उनको सत्ता से बाहर जाना पड़ेगा। वो भी उसी बीजेपी से आए हैं, उनको पता है बीजेपी का क्या है वर्तमान में। ये हर एक की मजबूरी है। प्रधानमंत्री कहते हैं योगी जी ने बहुत अच्छा काम किया और फिर कार के नीचे दौड़ाते उनको। और योगी जी भी कहते हैं कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सब कुछ हो रहा है, लेकिन फिर वही नेतृत्व ऊपर से ए के शर्मा को भेजते तो ये अपॉइंटमेंट तक नहीं देते मिलने की।
तो दिखाने के दांत और खाने के हाथ दांत अलग होते हैं नेताओं के।
बिल्कुल।
जो नेता कहता है कि मेरे इसके, हमने कई बार देखा कि जो नेता कल तक कशीदे पढ़ रहे थे और रातों रात पार्टी छोड़ के चले जाते हैं।
हम्म।
भाई क्या हो गया, कल तक तो तुम्हें ये बहुत नेता बहुत बढ़िया लग रहा था, रात को ही आपने पार्टी बदल दी
<laughs>
और दूसरे दिन गाली देने लगता है उसी पार्टी को।
वो भरी हुई फ्रस्ट्रेशन, मौके की तलाश में ये लोग अचानक से जाते हैं।
इसीलिए इसीलिए ये सब अपने तरकश तर,
अभी तक अभी तक छुप छुप कर चर्चाएं करते थे, अब खुलकर सामने आ रहे हैं, इतना फर्क है।
अभी खुलकर सामने आने लगी है चर्चाएं, लोग भी बोलने लगे हैं, लोग सवाल पूछते हैं।
हम्म।
आज मैं कुछ बीजेपी के नेता लड़कों से मिला था जो उत्तर प्रदेश में पहला राउंड करके आए, उनको मैंने पूछा क्या हुआ, उन्होंने कहा कि बड़ी टाइट पोजीशन है। मैंने क्यों? बोला अरे वो गांव में जाओ तो लोग बहुत पूछते, बहुत सवाल पूछते हैं। वाकई ऐसा लग, वहां जाने के बाद पता पड़ता है कि अच्छा हुआ हम बचे तो हम गए तो बच के आ गए, साथ में विधायक होता तो पीट जाते।
ये तो पहली बार इस तरह की तस्वीरें आ रही है भाऊ, इतनी मतलब इतने बड़े लेवल पर कि मतलब विधायक अपने इलाके में नहीं घुस पाता, उप मुख्यमंत्री तक नहीं जा पाता।
आ रही है। तो विनीता जी, तो विनी, विनीता, विनीता जी, इससे नाराजगी का बैरोमीटर का लेवल समझ में आता है।
हम्म।
नाराजगी का एक कितना उच्चांक नाराजगी का लोगों का ऊपर पहुंच चुका है
जी। जी भाऊ। हम्म।
कि जो आदरणीय और वंदनीय थे वो अनटचेबल हो गए,
हम्म।
ये कारण हो गया।
जी भाऊ।
इसलिए इनको जाट और इनके लिए, इसलिए इनको बार-बार कभी अखिलेश का साढ़े तीन घंटे के लिए चॉपर रोकना, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस लेट करवाना,
हम्म।
ये सारे छिछोरेपन के जो चीजें हैं ये अब और ज्यादा होती हुई दिखाई दे दी।